हेलो दोस्तो नमस्कार इंडियन रेहिल मिन्या में आपका स्वागते दोस्तो आज की ट्रेन जानकारी है महाराष्टा संपरक्रांती जो बांदरा टर्मियल से ह्याजरत निजामुदिन के बीच चलती है अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर हजरत निजामुदिन के बीच चलती है और ये ट्रेन हपते में दो दिन चलती है सोमवार और गुरुवार और ये ट्रेन बांदरा टर्मियल से लेके निजामुदिन के बीच 1367 किलोमेटर का डिस्टेंस सिर्फ 19 गंटे में कवर करता है और ये ट्रेन का एवरे स्पीड है 71 आप बात करते हैं इस ट्रेन के कोचिस के बारे में ये ट्रेन को 17 जनवरी 2017 को एलजबी कोचिस में अपगरेड किया गया है और इससे पहले ये ट्रेन आईसेफ कोचिस में चल दी थी और ये ट्रेन को 3 जनरल क्लास, 10 स्लिपर क्लास, 5 AC3 टायर, 1 AC2 टायर, 1 पेंटरी कार और 2 IOG के साथ चलाया जाता है, अब बात करते हैं इस ट्रेन के फेर के बारे में, स्लिपर क्लास का फेर है 585 रुपे, AC3 टायर का फेर है 1555 रुपे, और AC2 टायर का फेर है 2250 रुपे, और ये ट्रेन में आपको पेंटरी कार भी देखने मिलेगा, जिसमें आपको ट्रेन के अब बात करते हैं ये ट्रेन के टायमिंग और स्टॉपेज के बारे में, महराष्टा संपरक्रांती अपनी ओरीजिन बांदरा ट्रेक्मिनल से शाम के चार बच के 35 मिनिट में निकलती है, और अपनी अगली स्टेशन बोरियोवली पाच बच के 5 मिनिट में पोच्चती है, और वहाँ से 5 बच के 9 मिनिट में निकलती है, और वहाँ इसका 4 मिनिट का हॉल्ट है, फिर ये अपनी अगली स्टेशन बच के 20 मिनिट में पोच्चती है, और वहाँ से 11 बच के 12 मिनिट को निकलती है, और वहाँ उसका 10 मिनिट का हॉल्ट है, फिर ये अपनी अगली स्टे में पोस्टी है अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीस लाइक सस्क्राइब कमेंट और शेर करना ना भूले थैंक यू